करोनस नबस्कार बहुत स्वागत है आपका बिहारी नूज में वे तन सेंट भारती आज हम बात करेंगे कोरोनों के लिए कर ज़ा हुए सबसे पहले हैं सरकारी कारजालों को ले Корn 215-50% उपस्थी के साथ खुलेंगे सरकारी कारजालियों में आगंतुकों के परवेश को जो है बर्जित किया गया है इसके साथ अपवाद भी लिखा गया है अवस्यक्त सिवाउं तथा जिला परसासन पुलिस होमगार्ड कारा सिविल डिफेंस विद्धुतापूर्ती जलापूर्ती स्वस्ता इसके तहत नहीं आएंगे इसको भी आट बज़े की सेवा से मुक्त किया गया है पेट्रोल एवम LPG पेट्रोलियन सहीच संबंधित खुदरा एवम भंधारन परतिष्ठान को भी जो है इसके तहत से बाहर किया गया है कोल्डर स्टोरेज एवम बेर हाउसिंग से सवाय जो जुड़ी हुई है उसको भी बारी रखा गया है वही अगर नीजी सुरच्छा की बात करने तो इसको भी जो है इस दाइरे से बाहर रखा गया है आगर हम और भी अगर हम बात कर लें परतिष्ठान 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 सभी के लिए होने वाले मास्ट भहनना अनिवार होगा जो भी उस दुकान में होंगे उन्हें मास्क महनना होगा दुकान और परस्थानों में काउंटर पर दुकांदार और कर्मियों और गंतुकों को जो है हैंड सेनिटाइजर की विवस्था करनी वो जरूरी कही गई है साथ साथ सोचल डिस्टेंसिंग का पालन करना होगा दोगज की दूरी मास्क के जुरी इस नियम का तो फॉलो करना ही करना होगा साथ साथ ये भी कहा गया है कि उपर रियुक्त सर्तों का पालन अगर नहीं करते हैं तो जीला परसासन जो है अपने हिसाब से कारवाई कर सकती है अब बात करते हैं सिच्छन संस्थान की सिच्छन संस्थान की अगर हम बात करने ति इसमें प्रीय स्कूल से आठमी तक के लिए विद्यालाय और कोचिंग संस्थान जो है बंद रहेंगे परन्तू अब हम आगे बात करने ते हैं सिच्छन संस्थान जारी रहेंगे अब बात करने ते हैं खाने पिने की तो इसमें रेस्टोरेंट में खाने के दुकानों और संचालन अगंतुकों के बैठने की कूल छम तके अधिक्तम 50% उप्यों के साथ अनुमान होगा समन्धित प्रतिसान बर सुनिश्चित करने के लिए सभी कर्मी कोविड के दोनों टिके लगा चुके होंगे ये मानक जो है वो रखा गया है अब हम बात कर लेते हैं आगे साधी विवाह से जुड़ी ही क्या अपडेट है इस गाइडलाइन के दहट इसमें कहा गया है कि विवाह समरों अधिक्तम 50 व्यक्तियों की उपसिति के साथ आउउजित की जा सकते हैं किन्तु इसमें डीजे एवं बाराज जुरूस की इजाजत नहीं होगी विवाह की पूर्व सुचना अस्थानिय थाने में कम से कम तीन दिन पहले देनी होगी वहीं अगर हम रात काचक्रम की बात करने तो इसमें 50 व्यक्ति जो है अधिक्तम सीमा तक हो सकते हैं अब हम बात करने परिवहन की परिवहन से दहारित बैठने की छमता जो है 100% उपयोग की अनुमती रहेगी यानि कि सारे सीटों पर लोग बैठ सकते हैं परिवहन विवाग सुनिश्चित करेगा कि सरवजनिक बाहनों में क्या विवस्था हो सकती है और सभी आतरियों को मास्क पहनना भी कम फर्ट मतलब कर दिया गय अगर हम आगे की बात कर लें तो इसमें कहा गया है कि सभी परकार के सारवजनिक बाहन नीजी परकार के समाजिक राजनीतिक मनुरंजन खेल कुछ सैसनिक सांस्क्रेतिक बाहन धार्मिक आयोजन 50% शमता एवं अधिक्तम 50 ब्यक्तियों की अधित सीमा जो की कम से कम हो तथा कोविर अनुकूल बेभार के अधितन मानक संचालन परकिरिया के निर्धारित अनुपालन के साथ आयोजित की जा सकती है आउजन के जिला परसासन जो है आपको पहले से अनुमती लेनी होगी अब हम बात कर लेता है नाइट करफु को लेकर क्या क्या बातें जो है वो कही गई है तो राज में रात्री दस वे से प्राता के पांच वे तक नाइट कर फु लागू होगा उक्त अब्धी के निम्न अनुमाने रहेंगे स्वास्त विभाक से जुड़ी गति विधियों के सनलंगन बाहन इबम स्वास्त प्रियोजनार प्रियुक्त नीजी बाहन इसके तहत नहीं आएंगे अनुमान कार्जियों से संबंधित कार्जालों के सरकारी बाहन बन परबंधन से संलंगन बाहन ये भी जो है इसके तहत नहीं आएंगे सही परकार के माल बाहन को जो है इससे बाहर रखा गया है वो इसे नीजी बहान जिन में हवाई जहाज ट्रेन से यातरी यातरा कर रहे हो या फिर जिनके पास इसका ठिकट हो वो भी जो है नाइट कर्फियू से दूर रहेंगे कर्टबे पर जाने है तो सरकारी सेवाव एवं अन अवस्यक अनुमान यातरीयों के नीजी बहान जो है वो भी जो है नाइट कर्फियू के तहट उन्हें रखा गया है यानिकू से दूर रखा गया है अंतर राजिये मारगव एबं अन राजियों से आने वाले नीजी बाहन जो है उसको भी इस कटेग्री से दूर रखा गया है सेवी परकार के मेले वं परदर्शनियों को इस आयोजन्स पर भी परतिबंथ लगा दिया गया है साथे साथ कहा गया है कि जिला परसासन भीड भारवले असानों तथा सब्जी मंडी बजार आदी तथा सरभजनिक वानों में सोसल डिस्टेंसिंग और मास्क पहनने समंधित कोवीड अनुकूल बेभार इबं अद्दतन मानक संचालन परकिरिया के तहत अनुपालन कराना सु जिला परसासन को ये दी गई है हिदायत की आप मास्क कैसे पहनवाएं और दोगज की दूरी मास्क है जरूरी इन सारे नियमों का आप पालन करवाते रहें साथे साथ अगर हम बात करनें जिला परसासन को ये भी अधिकार दिया गया है कि आप पे जो है वो दंडात्मक करवाई भी कर सकते हैं तो इसके लिए अगर हम बात कर लें तो इसके तहत आपदा परबंधन के धिनियम 2005 की धारा 51 से 60 और भारतिय दंड सहिता की धारा 188 के प् से जारी कर दी गई है साथ जिला परसासन को ये अधिकार भी दिया गया है कि अगर आप गाई लैंड का पालन नहीं करते हैं तो आप पे दंडात्मक करवाई हो सकती है बिहार और भिहारी जुड़ी और भी ऐसे इंखबरों के लिए बने रहें बिहारी नियुज के साथ